गुड मॉर्निंग फ्रेंड, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल vidhya mantra पर। दोस्तों आज का जो न्यूज़ अपडेट्स वो बहुत ही ज़्यादा खुशखबरी देने वाला है, क्योंकि जो चुनाव बाद बहुत जल्द पहली सक्षमता पास शिक्षिकाओं की होगी पोस्टिंग, यानी जो शिक्षक शिक्षिकाएँ जो पहली सक्षमता पास कर गए हैं उनकी पोस्टिंग बहुत जल्द चुनाव के बाद होगी। क्या कुछ कह रहे हैं तमाम शिक्षक आज के इस प्रिंट मीडिया में अपना बयान भी दे रहे हैं, वो भी आपको सुनाएंगे। साथ ही RandomSation का प्रोसेस कहाँ तक पहुँचा और क्या कुछ हो रहा है उसके अंदर, वो सारी अपडेट्स आपको इस वीडियो में देंगे। तो आपसे अनुरोध है कि आप अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबा लीजिए और वीडियो को अच्छा लगे तो लाइक कीजिए और व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कीजिए। चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को बिना किसी देरी के। दोस्तों आप स्क्रीन पर साफ साफ देख सकते हैं कि चुनाव के रिजल्ट के बाद होगी पहली सक्षमता पास शिक्षक शिक्षिकाओं की पोस्टिंग, यानी कि लोकसभा चुनाव के बाद जो है पोस्टिंग की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। ये साफ साफ आप दे सक-, देख सकते हैं आप लिखा हुआ है, क्योंकि ये आज का अपडेट है और यहाँ पे साफ साफ है किसी को काउंसलिंग व पोस्टिंग का तो किसी को दूसरी सक्षमता परीक्षा का इंतजार, यानी दोस्तों किसी को जिन्होंने पहली सक्षमता दिया है उनको अपनी काउंसलिंग पोस्टिंग का इंतजार है और जिन्होंने सक्षमता द्वितीय का फॉर्म भरा है उनको अपनी एग्जाम का इंतजार है। तो कहीं ना कहीं ये इनका इंतजार स्वाभाविक सी बात है, होना भी चाहिए। और बाकी क्या कुछ चीज़ें आइए आपको दिखाते हैं। आगे आप देखेंगे अंचल के सैकड़ों नियोजित शिक्षकों को जून महीने का बेसब्री से इंतजार है। पहली सक्षमता पास हो चुके नियोजित शिक्षक शिक्षिकाओं को पहले काउंसलिंग व फिर पोस्टिंग का इंतजार है, यानी कि जो शिक्षक पहली सक्षमता पास कर चुके हैं उनको काउंसलिंग और पोस्टिंग का इंतजार है। सैकड़ों ऐसे नियोजित शिक्षक हैं जो फरवरी माह के अंत व मार्च माह की शुरुआत में पहली सक्षमता परीक्षा देने के बाद 29 मार्च को अपना रिजल्ट भी प्राप्त कर चुके हैं, यानी कि जिन्होंने अपना एग्ज़ाम दिया फरवरी मार्च में उन्हें अपना रिजल्ट का भी इंतज़ार खत्म हो गया, तो 29 मार्च उनका रिजल्ट आ चुका था। मगर चुनाव आ जाने से सक्षमता परीक्षा पास विशेष शिक्षक बने शिक्षक शिक्षिकाओं की ना तो काउंसलिंग हुई, ना ही ऐसे शिक्षक शिक्षिकाओं की पोस्टिंग ही हो सकी, यानी कि जो उन्होंने एग्जाम पास किया ना उनकी पोस्टिंग हुई ना उनकी काउंसलिंग हो सकी है। रिजल्ट आने के बाद पिछले 2 महीने से सैकड़ों नियोजित शिक्षकों को पोस्टिंग का इंतजार है। वहीं दूसरी सक्षमता परीक्षा का फॉर्म भर चुके नियोजित शिक्षकों को परीक्षा के जल्द आयोजन, आयोजन का इंतजार है। चुनाव आ जाने से बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने 4 जून तक परीक्षा के आयोजन को टाल दिया है, क्योंकि इस बीच बहुत शिक्षक ऐसे हैं जिन जो कि चुनाव करवाने में व्यस्त उनका डिप्टेशन हुआ है, तो इसलिए जो एग्ज़ाम को पोस्टपोन किया गया है, चुनाव के बाद एग्ज़ाम को किया जाएगा। ऐसे में नियोजित शिक्षक असमंजस की स्थिति में कि शिक्षकों का कहना है कि बिहार बोर्ड अगर जल्दी दूसरी सक्षमता परीक्षा ले ले, ले लेती है तो सैकड़ों शिक्षक शिक्षिकाओं का तनाव कम हो जाता। बहरहाल हर कोई चुनाव के रिजल्ट के घोषित होने का इंतजार कर रहा है, क्योंकि रिजल्ट की घोषणा के बाद ही किसी की परीक्षा तो किसी की पोस्टिंग की कार्रवाई शुरू हो जाएगी। तो ये सारी अपडेट्स थी दोस्तों जो कि आपने स्क्रीन पर साफ-साफ देखा। और बाकी यहाँ पे कई सारे शिक्षक का अपना अपना रिव्यू है, अपना ओपिनियन है, क्या कुछ है आइए दिखाते हैं आपको उनका रिव्यू ओपिनियन क्या क्या है। आप यहाँ देखेंगे क्या कह रहे हैं नियोजित शिक्षक, जो नियोजित शिक्षक वो क्या कह रहे हैं, तो आप यहाँ साफ साफ देखेंगे।
जो नसीम अहमद है, उनका कहना है कि मार्च में सक्षमता परीक्षा का रिज़ल्ट प्रकाशित हो गया, मगर अब तक शिक्षकों की पोस्टिंग नहीं हो सकी है। लोकसभा चुनाव के कारण पोस्टिंग में विलंब हुआ है। शिक्षक अपने भविष्य को लेकर असमंजस की स्थिति में है, क्योंकि एग्ज़ाम मार्च में रिज़ल्ट आ गया, ना अभी काउंसलिंग हुई है, ना पोस्टिंग हुई है। ऐसा कहना नसीम अहमद जो शिक्षक है, उनका ऐसा स्टेटमेंट देना है। आगे आप देखेंगे, लोकसभा चुनाव के कारण दूसरी सक्षमता परीक्षा के आयोजन में खलल पड़ा है। चुनाव के कारण ही परीक्षा के आयोजन में विलंब हो रहा है। अब मतदान का रिज़ल्ट आने के बाद ही परीक्षा शुरू होने की उम्मीद है। शिक्षक अभ्यर्थियों की तैयारी की गति मंद हो गई है, यानी कि जिनकी तैयारी थी सक्षमता की, वो गति मंद हो चुकी है। ये ऐसा कहना है पुष्पलता कुमारी शिक्षिका का, जिन्होंने सक्षमता द्वितीय का फॉर्म भरा हुआ है। आगे आप देखेंगे, जिस तेज़ी से पहली सक्षमता परीक्षा का आयोजन हुआ, उस तेज़ी में काउंसलिंग और पोस्टिंग नहीं हो सकी, जिसे शिक्षक अभ्यर्थियों में घोर निराशा है। हर कोई चार जून के जल्दी बीतने का इंतजार कर रहा है। हर कोई अपनी पोस्टिंग को लेकर उत्सुक और उत्साहित है, तो किसी को दूर के प्रखंडों में पोस्टिंग हो जाने का आशंका है, यानी कि बहुत से शिक्षक वेट कर रहे हैं कि हमारा जल्दी पोस्टिंग हो, तो किसी को ये भी दुख सता रहा है, आशंका कि उनका कहीं दूर ब्लॉक में पोस्टिंग ना हो जाए। ऐसा कहना है मिंटू जो नियोजित शिक्षक हैं। आगे आप देखेंगे, जो आपका नूतन नियोजित शिक्षिका कहना है कि सक्षमता परीक्षा में हो रहे विलंब से शिक्षकों के बीच भ्रम की स्थिति है। अभी परीक्षा की तिथि भी प्रकाशित नहीं हुई है, जून में ही परीक्षा आयोजित होने की संभावना है। तो ऐसे में बहुत शिक्षक का अपना रिव्यू है, ओपिनियन है कि एग्जाम कब तक होगा। लेकिन इसके साथ एक, एक अपडेट्स मैं आपको और देना चाहता हूँ कि पटना सचिवालय में जो है रैंडमाइजेशन का काम चल रहा है, सभी जिलों की रिक्तियाँ पे काम चल रहा है। वो क्या कुछ है आपको हम दिखाते हैं। जो रैंडमाइजेशन है वो बेसिकली इसके अंदर है कि सारे जिलों की रिक्तियों को अपडेट किया जा रहा है सॉफ्टवेयर के अंदर और उसकी उसी हिसाब को स्कूल आवंटन किया जाएगा। और कहाँ तक ये काम पहुँचा है, जैसे कि आपको हम बता देना चाहते तमाम जिलों का काम चल रहा है। अभी आप देखेंगे कि बांका जिला का भी न्यूज़ स्क्रीन पर देख सकते हैं, यहाँ पे भी जो है रिक्ति लगभग लगभग तैयार हो चुकी है और ये सारी रिक्तियाँ जो हैं अब पटना जाने को आज तैयार हैं। और कल जो बांका जिला समेत अन्य जिलों का भी काम रिक्ति का पोर्टल पर चढ़ना शुरू हो जाएगा, ताकि पोस्टिंग में ज़्यादा भी विलंब ना हो। और क्या अपडेट्स आपको दिखाते हैं, तो आगे आप देखेंगे इसके अंदर साफ साफ यहाँ देखेंगे आप, शिक्षकों की आज से होगी पदस्थापन प्रक्रिया, यानी शिक्षकों की आज से पदस्थापन प्रक्रिया होगी। तो ऐसे में रैंडमाइजेशन का प्रोसेस आज से शुरू होने जा रहा है। इसके अंदर क्या क्या हो रहा है, सहरसा का न्यूज़ है, सक्षमता परीक्षा में सफल नियोजित शिक्षकों के पदस्थापन की प्रक्रिया आज से शुरू होगी, यानी कि जो शिक्षक एग्जाम पास किए हैं उनकी पदस्थापन की प्रक्रिया आज से शुरू होगी। सहरसा जिला के ग्रामीण एवं शहरी क्षेत्र में विद्यालयों की रिक्ति की सॉफ्टवेयर में प्रविष्टि करने के लिए डीओ स्थापना सहित कई कर्मी को पटना भेज रहा है, यानी कि जो है रिक्ति को सॉफ्टवेयर में डालने के लिए कई सारे कर्मचारी और यहाँ तक कि अधिकारी भी पटना जा रहे हैं सहरसा जिला के। इसी तरीके से बांका समेत अन्य जिलों के भी कर्मचारी वहाँ जा रहे हैं। आप देखेंगे इस संबंध में जिला शिक्षा पदाधिकारी जियाउल होदा खान ने अपर राज्य परियोजना निदेशक बिहार पटना को लिखे पत्र में कहा कि सहरसा जिला में ग्रामीण एवं शहरी क्षेत्र में विद्यालयों में उपलब्ध रिक्ति की सॉफ्टवेयर में प्रविष्टि करने हेतु राज्य मुख्यालय में 26 मई 2024 को उपस्थित होने का निर्देश प्राप्त हुआ है। यानी कि 26 मई 2024 को उनको उपस्थित होना है प्रविष्टि करने के लिए। और उक्त निर्देश के आलोक में सहरसा ज़िले से भेजे गए, भेजे जा रहे पदाधिकारी और कर्मी इस प्रकार होंगे। डीपीओ स्थापना वहाँ पर रहेंगे, संजय कुमार, लिपिक स्थापना सत्यम, आनंद बीपीएम, कहरा आलोक कुमार और डाटा एंट्री ऑपरेटर कुमार होंगे। तो ये सारे अधिकारी कहीं ना कहीं जो है अपनी सारी न्यू चीज़ों को लेके जा रहे हैं। बाकी आपको दिखा न्यूज़ आपको कल मिल गया होगा, लेकिन अगर नहीं मिला तो आपको मैं एक अपडेट और दे देना चाहता हूँ कि बांका में भी इसी तरीके से जो सक्षमता पास पाँच हज़ार शिक्षक हैं, उनकी भी पदस्थापना जल्द होगी।
उम्मीद दोस्तों ये
इसके लिए जो है बांका जिला से रिक्तियाँ जा रही है पटना, क्योंकि इसके अंदर साफ़ साफ देखेंगे टोटल बांका में जो इक्यावन सौ शिक्षक ने सक्षमता परीक्षा पास की है, इक्यावन सौ परीक्षा पास की है और कहीं ना कहीं वन टू फाइव में लगभग बहुत ज़्यादा शिक्षक हैं। साढ़े तीन हज़ार सिक्स वन टू फाइव में, फिर सिक्स टू एट, फिर नाइन टेंथ, फिर इलेवन ट्वेल्थ के शिक्षक हैं। तो इनकी रिक्तियाँ भी पे भी जो काम बहुत तेज़ी से चल रहा है, इसके लिए जो है जिला से बहुत जल्दी काम करने की कवायद तेज़ कर दी गई है। यहाँ पर आप देखेंगे कि सबसे कम संख्या उच्च माध्यमिक शिक्षकों की है। सक्षमता पास करने वाले सभी शिक्षकों को नए विद्यालय में पदस्थापना होनी है। नए विद्यालयों में योगदान करने के बाद ही नियोजित शिक्षक शिक्षक शिक्षिका या शिक्षक जो हैं, जो भी हैं, राज्यकर्मी होंगे। इस इसकी पदस्थापना के लिए जिला में काम तेज हो गया है। राज्य मुख्यालय में सक्षमता पास नियोजित शिक्षकों की पदस्थापना के लिए 26 मई की तिथि निर्धारित किया है। डीपीओ स्थापना अपनी पूरी टीम के साथ इस दिन पटना में रहेंगे, यानी कि 26 मई को डीपीओ स्थापना अपनी पूरी टीम के साथ पटना में रहेंगे और रिक्ति जो बांका की वो प्रविष्ट कराएँगे सीधा सॉफ्टवेयर के अंदर। पटना जाने से पूर्व डीएम अंशुल कुमार भी रिक्ति की सूची जो है को देखेंगे और आवश्यक निर्देश देंगे, यानी जो रिक्तियाँ हैं उसको डीएम अपने स्तर से भी देखेंगे, कहीं कहीं त्रुटि तो नहीं है, उसके बाद उसको वेरीफाई करके अप्रूव कर देंगे। जानकारी के अनुसार अभी करीब सात हज़ार रिक्तियाँ जिला में दिख रही है, यानी सात हज़ार सीट्स जो बांका जिला के अंदर है, जिसको लेकर के एंट्री कराई जाएगी आपका सॉफ्टवेयर के अंदर। तो यहाँ आप साफ साफ देखेंगे, स्थापना शाखा रिक्तियों को आज देगा अंतिम रूप। मतगणना के बाद अधिकांश नियोजित शिक्षक शिक्षकों को बदल जाएगा विद्यालय, यानी कि मतगणना के बाद स्कूलों का शिक्षकों का स्कूल चेंज हो जाएगा, ये बात कंफर्म है। आप यहाँ देखेंगे जो राजू है, राजकुमार राजू जिला कार्यक्रम पदाधिकारी स्थापना, उनका कहना है कि सक्षमता पास शिक्षकों की पदस्थापना के लिए रिक्तियों को तैयार किया जा रहा है। जिला में इस रिक्ति को शनिवार तक अंतिम रूप दिया जाएगा। रविवार को बांका जिला पटना में उपस्थित होकर रिक्ति और रैंडमाइजेशन की प्रक्रिया पूरी करेगा। यानी कि रविवार यानी आज से कल सोमवार तक ये सारा काम पूरा कर लिया गया सेकंड राजकुमार राजू का। आप देखिए, देखेंगे आपकी जो प्राथमिकता है शहरी की स्कूल की, जो आप देखेंगे आप, आपकी शहरी विद्यालयों की प्राथमिकता है, शहरी क्षेत्र का प्राथमिक से लेकर इंटर तक का स्कूल शिक्षक बहाली में अब तक अछूता रह गया है। वहाँ शिक्षकों की तैनाती नहीं हो सकी है, लेकिन सक्षमता परीक्षा पास करने वाले पाँच हज़ार शिक्षकों को पहले शहरी क्षेत्र के विद्यालयों में पदस्थापित किया जाएगा। और उससे बांका में जो शहर है वो अमरपुर है, बौसी है, कटोरिया, बांका खुद एक नगर परिषद है, इन सब शहरों में पदस्थापित किया जाएगा। उसके बाद जो है सीट बचने पर या कम मेघांक पे आपको जो ग्रामीण क्षेत्र का स्कूल भी दिया जाएगा। तो कहीं ना कहीं ये देखेंगे आप कि मतगणना पूरी होने के बाद किसी भी दिन पटना से रैंडमाइजेशन द्वारा शिक्षकों को पदस्थापना कर दी जाएगी, यानी कि मतगणना खत्म होगी तो किसी भी दिन पटना से रैंडमाइजेशन से जो है आपकी पोस्टिंग कर दी जाएगी। ये सारी अपडेट जो थी आपको देनी थी। उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और नहीं है तो उसको सब्सक्राइब कीजिए। तब तक thank you.